इंदोर में देड़ वर्ष के बच्ची की चार पहिया वाहन की चपिट में आने से दर्दनाक मौत हुई इंदोर के तिलग नगा थाना छेत्र इस्तित महादेव तोतला नगर में रहने वाला कुमावत परिवार गम के सागर में डूब गया है यहां अचानक हुए दर्दनाक हाथसे में हस्ता खेलता लविश मोत के गाल में समा गया बताया जा रहा है कि डेड़ वर्शी लविश अपने चाचा के साथ कार से घूम कर घर लोटा था और परिजनों दुआरा उसे कार से नीचे उताने के बाद उसे घर के अंदर भी कर दिया गया था लेकिन जब कार अचानक रिवस ली गई तो बच्चा कार के पिछले हिस्से की चपेट में आ चुका था इसके बाद परिजन उसे तुरंत नीची अस्पताल में लेकर पहुँचे जहां उसे म्रद गोशित कर दिया गया है आपका शुम ना मतले पिए शुम निश्वा काना कि मिसाजी नंबरी बखाए